आज जिस पर्सनालिटी की मैं बात करूंगी, इन्होंने 33 साल के करियर में सात फिल्में बनाई और उसमें से दो फिल्में ऐसी है जिसे 80 साल के सिनेमा की टॉप 10 फिल्मों में गिना जाता है। तो आप समझ ही गए होंगे ये किस लेवल के फिल्म मेकर है। इनकी फिल्मों की एक खासियत है, इनकी फिल्मों में एक्शन होता ही नहीं है। इनकी फिल्मों में सिर्फ और सिर्फ रोमांस होता है, एक इंडियन फैमिली होती है, इंडियन कल्चर दिखाया जाता है, हमारे ट्रेडिशंस फॉलो किए जाते हैं, शादी के इर्द गिर्द इनकी कहानियां होती है। करण जौहर और आदित्य चोपड़ा इन्हें अपना आदर्श मानते हैं तो salman khan इन्हें अपना भाई मानते हैं। बात करेंगे बॉलीवुड इंडस्ट्री के उस सूरज की जो कभी डूबा नहीं, हमेशा चमकता रहा। आप समझ ही गए होंगे मैं किसकी बात कर रही हूँ, film मेकर और Rajshri प्रोडक्शंस के एमडी sooraj barjatya की। sooraj barjatya की जिंदगी से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब sooraj barjatya का प्रोडक्शन हाउस Rajshri प्रोडक्शंस बिकने वाला था, क्यों sooraj barjatya की फिल्मों में कभी भी विलन्स नहीं रहे, एक्शन सीन्स नहीं रहे, और कैसे जो salman khan sooraj barjatya के खास थे उन्होंने 15 साल तक salman khan के साथ काम नहीं किया। sooraj barjatya का जन्म एक मारवाड़ी जैन फैमिली में हुआ। उनका परिवार मुंबई में ही सेटल था और उनके ग्रैंडफादर ताराचंद बड़जात्या ने अपना प्रोडक्शन हाउस शुरू किया था Rajshri प्रोडक्शंस, जिसके तहत कई सारी सुपरहिट फिल्में बनी। आगे चलकर sooraj barjatya के पिता राजकुमार बड़जात्या ने ये प्रोडक्शन हाउस संभाला। उस दौरान कुछ और फिल्में बनाई गई, लेकिन एक टाइम ऐसा आया जब Rajshri प्रोडक्शंस की फिल्में बुरी तरह फ्लॉप होने लगी और प्रोडक्शन हाउस कर्ज में डूब गया। तब sooraj barjatya छोटे थे, film मेकिंग का इतना नॉलेज नहीं था। वो film मेकिंग के गुर सीख रहे थे। अपने ही प्रोडक्शन हाउस तहत बनी film सारांश में उन्होंने महेश भट्ट के असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम किया था। अभी उन्हें film मेकिंग और सीखनी थी और जिंदगी ने ऐसे मुकाम पर लाकर खड़ा कर दिया था कि मार्केट में सभी तरफ बात थी कि Rajshri प्रोडक्शंस बिकने जा रहा है। प्रभा देवी में Rajshri प्रोडक्शंस का ऑफिस शुरुआत से ही है और इतने लंबे समय का जब ऑफिस बिकने जाता है तो मार्केट में तरह-तरह की बात होती है और अपने परिवार के डूबते प्रोडक्शन हाउस को बचाने के लिए sooraj barjatya को इंडस्ट्री में खड़ा होना ही पड़ा। sooraj barjatya ने एक film लिखनी शुरू की। sooraj barjatya की फैमिली शॉक्ड थी sooraj barjatya के इस डिसीजन से, लेकिन उनके ग्रैंडफादर और उनके फादर का उन्हें सपोर्ट रहा, जिसके बाद sooraj barjatya ने film maine pyar kiya लिखना शुरू किया। इस film को लिखने में तो उन्हें लंबा समय लगा ही, लेकिन film की मेकिंग भी काफ़ी मुश्किलों से गुजरी। जहां एक तरफ salman khan जो कि बहुत पतले दुबले थे, उन पर लोगों को विश्वास नहीं था। salman khan ऑलरेडी इंडस्ट्री में डेब्यू कर चुके थे एक सेकंड लीड के तौर पर, और अब sooraj barjatya उन्हें मेन लीड ले रहे थे। उनकी फिजिक वैसी नहीं थी, उनकी आवाज़ वैसी नहीं थी, उनके लुक्स नहीं थे, उनकी बॉडी में मसल्स नहीं थे, तो उनका जो प्रेम था वो ऑलरेडी फीका लग रहा था। और तो और क्योंकि sooraj barjatya नए डायरेक्टर थे और एक नए हीरो को लेकर film बना रहे थे, तो कोई स्टैब्लिश एक्ट्रेस उनके साथ काम करने के लिए भी तैयार नहीं थी। तब जाकर sooraj barjatya को अपनी film में भाग्यश्री को कास्ट करना पड़ा और इस तरह से शुरू हुई film maine pyar kiya. लेकिन इस film को कंप्लीट करना sooraj barjatya के लिए एक बड़ा चैलेंज था, क्योंकि इस दौरान भाग्यश्री की अलग डिमांड्स थी कि वो ज़्यादा रोमांटिक सीन्स नहीं करेगी, लिप किस नहीं करेगी, ये नहीं करेगी। और तो और तभी भाग्यश्री ने शादी भी कर ली थी और वो अपनी पर्सनल प्रॉब्लम से भी जूझ रही थी। इन सभी चीज़ों को संभालते हुए फाइनली sooraj barjatya ने बनाई film maine pyar kiya. और जब ये film रिलीज़ हुई तो ये film ब्लॉकबस्टर साबित हुई। film की कहानी, film के गाने, film के डायलॉग्स, ये सभी लोगों को बहुत पसंद आए और इस film ने इंडस्ट्री को बहुत सारे सितारे दिए। इस film ने sooraj barjatya को एक बड़ा डायरेक्टर बनाया, salman khan को बड़ा सुपरस्टार बनाया, भाग्यश्री बड़ी सुपरस्टार बन गई। इसके अलावा आपको बता दें कि film में राजू श्रीवास्तव भी थे और दिलीप जोशी भी इस film का हिस्सा थे। अब पहली film फ्लॉप हो तो भी दिक्कत और पहली film ब्लॉकबस्टर हो जाए तो भी दिक्कत, क्योंकि आपके ऊपर प्रेशर बन जाता है कि आप अगली film कौन सी बनाओगे। sooraj barjatya को दूर दूर तक नहीं पता था कि वो अगली film क्या बनाएंगे। इसी दौरान क्योंकि Rajshri प्रोडक्शंस film मेकिंग के अलावा अलग-अलग लैंग्वेजेस में film डबिंग का भी काम करता है, तो वो maine pyar kiya की तेलुगु डबिंग करवा रहे थे और तब वहां पर उनसे किसी ने पूछा कि अब नेक्स्ट क्या है। sooraj barjatya ने कहा मुझे नहीं पता मैं नेक्स्ट क्या करूंगा। तब उन्हें उन्हीं के ऑफिस के एक सीनियर बंदे ने राय दी कि nadiya ke paar जो film आई थी आपके प्रोडक्शन हाउस की, वो film थी तो अवधी में, लेकिन एक पर्टिकुलर हिंदी बेल्ट में इस film को बहुत पसंद किया गया था। आप उस film को एक नए सिरे से बनाइए, लोगों को ये film ज़रूर पसंद आएगी। यहाँ से sooraj barjatya को film का आइडिया लग गया था और उन्होंने nadiya ke paar film का रीमेक पर काम करना शुरू कर दिया। जी हाँ, जिस रीमेक का कल्चर आज बहुत ट्रेंडिंग है, ये रीमेक sooraj barjatya तभी कर चुके थे। इस film को रीमेक करके उन्होंने बनाई film Hum Aapke Hai Koun. 5 अगस्त 1994 को ये film रिलीज हुई थी। film के रिलीज के पहले 4 दिन तो इस film को सभी ने नकार दिया था। क्रिटिक्स ने कहा ये क्या film बना दी है, ऐसा लग रहा है हम चित्रहार देख रहे हैं, कुछ कुछ बातें और गाने। आपको बता दें कि तब film में कुछ 14 गाने रखे हुए थे और जब क्रिटिक्स को ये film दिखाई गई तो उन्होंने इस film को नकार दिया। यही कारण है कि sooraj barjatya ने इस film से 2-4 गाने कम भी कर दिए। लेकिन 4 दिनों बाद वर्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी से ये film ऐसी पकड़ में आई कि ये film ऑल ओवर इंडिया 25 हफ्तों तक 150 थिएटर्स में चलती रही। इसके अलावा 4 थिएटर्स में 100 हफ्तों तक चलती रही। इस film ने 980 करोड़ का तब बिजनेस कर दिया था।
आज हम 100, 200, 300 करोड़ की फिल्मों को अच्छा मानते हैं। Hum Aapke Hai Koun ने 94 में इतना बड़ा बिजनेस कर लिया था। कह सकते हैं कि अगर film maine pyar kiya ने Rajshri प्रोडक्शंस को बिकने से बचाया था, तो Hum Aapke Hai Koun film ने Rajshri प्रोडक्शन को कभी न डूबने देने वाला बिजनेस दे दिया था। film Hum Aapke Hai Koun को लेकर sooraj barjatya के साथ ऐसे किस्से हुए जो उनके लिए भी काफ़ी शॉकिंग थे। खुद sooraj barjatya ने अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करते हुए कहा था कि एक बार वो एक थिएटर गए थे अपनी film का रिस्पॉन्स देखने के लिए। थिएटर के बाहर कोई बंदा था टिकट बेचने वाला, वो उन्हें जानता नहीं था, वो चालीस रुपए ऊपर ब्लैक में उन्हें टिकट बेच रहा था। उस दिन उन्हें पता चला कि Hum Aapke Hai Koun की क्या वैल्यू है। इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी बताया कि बॉम्बे हॉस्पिटल से एक आदमी ड्रिप लेकर हर रोज़ Hum Aapke Hai Koun देखने आता था। sooraj barjatya ने उस आदमी से पूछा कि आप यहाँ क्यों आते हैं इस कंडीशन में, तो उस आदमी ने कहा कि हॉस्पिटल में दवाइयों से, मशीन से मेरा बीपी ठीक नहीं हो रहा। जब मैं ये film देखता हूँ तो मेरा बीपी नॉर्मल हो जाता है और इसीलिए मैं हर रोज़ ये film देखने आता हूँ। ये film इस तरीके से जादू कर गई। इतना ही नहीं, सिनेमा में फुटफॉल्स के रिकॉर्ड्स भी बढ़ गए थे। 93 में कम लोग थिएटर में फिल्में देखने जाया करते थे, लेकिन Hum Aapke Hai Koun रिलीज़ के बाद थिएटर जाने वाली तादाद में गजब की बढ़ोतरी हुई और सिनेमा लवर्स में एक बड़ा उछाल आया। ये मैजिक sooraj barjatya ने 94 में ही कर दिया था। sooraj barjatya से हर दिन उम्मीदें बढ़ती जा रही थी। maine pyar kiya सुपरहिट, Hum Aapke Hai Koun उससे भी बड़ी, अब नेक्स्ट क्या? तब sooraj barjatya एक film लेकर आए hum sath sath hai. ये film पिछली दो फिल्मों के बनिस्पत थोड़ी नेगेटिव शेड में ज़्यादा थी। इस film में जिस तरह का फैमिली डिस्प्यूट दिखाया गया और जिस तरह की चीज़ें दिखाई गई वो लोगों को कुछ खास पसंद नहीं आई, क्योंकि बड़जात्यास की film हमेशा एक पॉजिटिविटी देती है और ये film में नेगेटिव शेड ज़्यादा था। खैर, इस film ने भी बिजनेस तो अच्छा किया, लेकिन क्रिटिक्स की इस film को मिली-जुली राय मिली। आखिर sooraj barjatya ने दो शानदार हैपनिंग फिल्मों के बाद नेगेटिव शेड वाली hum sath sath hai क्यों बनाई, इस पर उन्होंने खुद ने बताया कि उनकी जितनी भी फिल्में हैं उनकी ज़िंदगी से जुड़ी हुई फिल्में हैं। 86 में उनकी शादी हुई थी तो उन्होंने maine pyar kiya film बनाई। उसके बाद बच्चे हुए, घर गृहस्थी हुई तो उन्होंने film बनाई Hum Aapke Hai Koun. Hum Aapke Hai Koun इतनी बड़ी सुपरहिट थी, लेकिन उस film की सक्सेस को वो एंजॉय नहीं कर पाए क्योंकि उनकी मदर को कैंसर हो गया था, उनकी मदर बुरी तरह बीमार थी और इसीलिए जो फैमिली का माहौल था उसी को भांपते हुए उन्होंने film बनाई hum sath sath hai. ये वो film थी जो कंटिन्यूअसली उन्होंने salman khan के साथ बनाई। इसके बाद sooraj barjatya ने अपनी फिल्मों की कास्टिंग में भारी बदलाव किया और वो नए और यंग एक्टर्स के साथ काम करना शुरू हो गए। इसके पीछे एक रीज़न ये भी था कि salman khan तब तक बड़े सुपरस्टार बन गए थे और कंट्रोवर्सीज भी उनकी बहुत होने लगी थी।
हिरन कांड इसी film की शूटिंग के दौरान हुआ था और इसके अलावा ऐश्वर्या राय के साथ उनका अफेयर, उनका ब्रेकअप, जेल आना जाना, हिट एंड रन केस, ये सारी चीज़ें हो रही थी। कंट्रोवर्सीज ने सलमान को घेर रखा था, इसीलिए sooraj barjatya ने अपने आप को तब सलमान से दूर रखा और उन्होंने hrithik roshan, अभिषेक bachchan, करीना कपूर को लेकर film बनाई main prem ki diwani hoon. ये film भी उनकी पर्सनल लाइफ के एक्सपीरियंस से थी। उनकी एक भांजी के साथ ऐसा हुआ था, लेकिन ये film बुरी तरह फ्लॉप रही और इसके बाद sooraj barjatya ने लंबा ब्रेक लिया और फिर वो लेकर आए vivah, जिसमें उन्होंने shahid kapoor और अमृता को कास्ट किया। इस film को भी सक्सेस मिली, हालांकि एक कैटेगरी थी जिसने इस film की निंदा की। इसके बाद ईशा कोप्पिकर और सोनू सूद को लेकर film बनाई एक vivah ऐसा भी। ये film बुरी तरह फ्लॉप हुई और इसके बाद एक बार फिर से sooraj barjatya ने फिल्मों से लंबा ब्रेक ले लिया। हालांकि इस दौरान वो टीवी में काफ़ी एक्टिव थे, उनके टीवी सीरियल्स चल रहे थे। लंबे अंतराल के बाद sooraj barjatya ने फाइनली salman khan के साथ काम किया ईयर 2015 में और ये film थी prem ratan dhan payo. क्योंकि sooraj barjatya फैमिली movies बनाते थे, लेकिन अब कल्चर अलग हो गया है, ऑडियंस अलग हो गई है, नई जनरेशन आ गई है, इसीलिए film मेकिंग का स्टाइल भी बदलना होगा। इसीलिए prem ratan dhan payo से उन्होंने एक बार फिर से कुछ बदलाव करने की कोशिश की और फैमिली फ्लूइड भाइयों का झगड़ा ये दिखाने की कोशिश की। लड़ाई झगड़ा उनकी फिल्मों में होता नहीं था, लेकिन इस film में उन्होंने थोड़ा बहुत लड़ाई झगड़ा दिखाने की कोशिश की, बट ये film वो इम्पैक्ट नहीं छोड़ पाई जो sooraj barjatya की फिल्में इम्पैक्ट छोड़ा करती थी। अब एक बार फिर से sooraj barjatya film लेकर आ रहे हैं uunchai. ये कहानी है एक ऐसे आदमी की जिसकी आखिरी इच्छा थी एवरेस्ट पर जाने की, लेकिन उससे पहले ही उसकी डेथ हो जाती है और उसके दोस्त उसकी वो इच्छा पूरी करने के लिए एवरेस्ट पर जाते हैं, चाहे उनकी उम्र ऐसी हो जो उन्हें अलाउ नहीं करे ऐसी एक्सट्रीम कंडीशन में जाने के लिए, लेकिन फिर भी अपने दोस्त की इच्छा पूरी करने के लिए वो ऐसा करते हैं। इस बार male oriented film sooraj barjatya ने बनाई है। इसके पीछे भी उनका पर्सनल कनेक्शन है, वो ये कि ईयर 2019 में sooraj barjatya ने अपने पिता को खो दिया था और अपने पिता की याद में ही उन्होंने ये film बनाई है। वेल, sooraj barjatya की कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको वाकई में चौंका देगी। sooraj barjatya और salman khan की एज बिल्कुल सेम है। sooraj barjatya का जन्म 22 फरवरी 1965 में हुआ था और salman khan का बर्थ भी 65 में ही हुआ। सलमान और sooraj barjatya सेम स्कूल में पढ़े हैं, ग्वालियर के सिंधिया स्कूल में, और सलमान और sooraj barjatya ने अपने करियर की शुरुआत साथ-साथ ही की। इतना ही नहीं, salman khan को प्रेम नाम जो उनके लिए बहुत लकी था, वो भी sooraj barjatya ने ही दिया। sooraj barjatya अपनी फिल्मों में एक्शन इसलिए नहीं रखते हैं क्योंकि ये film मेकिंग का स्टाइल उनके दादाजी का था एंड अकॉर्डिंग टू हिम उनके दादाजी बहुत ही स्पिरिचुअल थे और उन्होंने अपनी वाइफ से प्रॉमिस किया था कि मैं ऐसी film बनाऊंगा जिसे सालों बाद लोग अपने परिवार के साथ देख पाए। यही बात ताराचंद बड़जात्या की पूरी Rajshri प्रोडक्शंस में हमेशा कायम रही है और इसीलिए Rajshri प्रोडक्शंस की फिल्मों में वायलेंस नहीं होता है।
Sooraj Barjatya के तीन बच्चे हैं, उनके दो बेटे हैं, एक का नाम अवनीश है जो जल्द ही एज ए डायरेक्टर डेब्यू कर रहे हैं। इसके अलावा उनकी एक बेटी भी है जिसका नाम एशा है। 21 साल की उम्र में ही Sooraj Barjatya की अरेंज मैरिज हो गई थी। विनीता, जिसे उनके घर वालों ने ही पसंद किया, उन्हीं के साथ Sooraj Barjatya ने शादी की थी। Sooraj Barjatya या यूँ कहें कि बड़जात्या फैमिली सालों से इंडस्ट्री का हिस्सा है और अच्छा खासा पैसा और अच्छी खासी फिल्में उन्होंने इस इंडस्ट्री में रहते हुए बनाई है। लेकिन इनकी फिल्मों में भले ही इनकी फैमिली का कल्चर दिखता हो, लेकिन इनकी फैमिली में बॉलीवुड इंडस्ट्री का कल्चर बिल्कुल नहीं है। Sooraj Barjatya या तो फिल्में बनाते हैं या फिर अपने परिवार के साथ टाइम स्पेंड करते हैं। वो बॉलीवुड की पार्टीज़, बॉलीवुड की कंट्रोवर्सीज, इन सब चीज़ों में बिल्कुल नहीं पड़ते हैं। तो यह है कहानी film इंडस्ट्री के उस film मेकर की जिसने सात फिल्मों में ऐसा मैजिक किया कि इंडस्ट्री के बिगेस्ट film मेकर्स में उनका नाम काउंट होता है। बड़जात्यास की कौन सी film आपको अच्छी लगती है, कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर शेयर करें।